गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की the Hindu editorial vocabulary की। वोकैबुलरी से आज का पहला वर्ड है फोरबोडिंग। फोरबोडिंग यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है। हेडिंग आप देख सकते हैं ऊपर, warning bells on Omicron cases in India. तो ये पूरा कोविड के बारे में दिया गया, जो न्यू वेरिएंट है उसके बारे में बातें कही गई हैं। इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है, ज़रूर करके आप पढ़िएगा इसे। पहला वर्ड है फोरबोडिंग। फोरबोडिंग का मतलब होता है भविष्य में कोई बुरी घटना घटने वाली है, विपदा कोई आने वाली है, मुसीबत कोई आने वाली है, तो वो पहले ही जान लेना, उसका पूर्वाभास हो जाना, पूर्वानुमान हो जाना उसका, that is called foreboding. Foreboding is a strong feeling that something terrible is going to happen. Synonyms आप देख सकते हैं presage, portent, premonition, sign, prognostication और फोरटोकन। एंटोनिम्स है ब्राइट, होपफुल, गोल्डन और कॉन्फिडेंस। एग्जाम्पल देख लीजिए, she was suddenly filled with a sense of foreboding. किसी महिला की बात हुई और जल्दी ही उसे किसी घटना की जो आपदा आने वाली थी उसका एकदम से पूर्वाभास हो चुका था। अगला हमारा शब्द है रिट। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। रिट का मतलब होता है किसी का, किसी तरह का कोई, किसी को कोई आदेश देना, आज्ञा पत्र, उसे बोला जाता है writ. A writ is a legal document that orders a person to do a particular thing. Synonyms आप देख सकते हैं warrant, summons, order, injunction, mandate, decree और साइटेशन। एंटोनिम्स है रिप्राइव, बैन, डिनाइल और डिसअप्रूवल। एग्जाम्पल देख सकते हैं आप, the writ of the central government did not run in some parts. तो देश के कुछ भाग में जो सरकार ने किसी तरह का कोई आदेश जारी किया तो उसकी अवहेलना हो रही है, मतलब उन, उस आदेश का पालन नहीं हो रहा है देश के कुछ भागों में। अगला हमारा शब्द है विजिलेंट। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। विजिलेंट का मतलब होता है किसी भी काम को करते समय बिल्कुल एकदम सतर्क रहना, चौकस रहना या सावधानी बरतना, जागरूक होना, उसे बोला जाता है vigilant. Careful and looking out for danger. Synonyms आप देख सकते हैं alert, watchful, attentive, observant, cautious और केयरफुल। एंटोनिम्स है केयरलेस, इनअटेंटिव, अनअवेयर और नेग्लिजेंट। एग्जाम्पल देख सकते हैं आप, vigilance of our soldiers foiled an attempt attempted attack on the border. कि हमारी सैनिकों की चौकसी से, सावधानी से किसी तरह का कोई अटैक हुआ बॉर्डर पे तो उसको, उसको उन्होंने उसे निरस्त कर दिया। जो अटैक किया किसी ने बॉर्डर पे, सीमा पर, बॉर्डर को उन्होंने अटैक को नाकाम कर दिया सतर्कता की वजह से। अगला हमारा शब्द है एग्जॉर्टेड। एग्जॉर्टेड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एग्जॉर्टेड का मतलब होता है किसी को किसी तरह का कोई आदेश देना, हम बोल सकते हैं उपदेश देना या प्रेरित करना, किसी को किसी काम को करने के लिए प्रोत्साहित करना, उसे बोला जाएगा exhorted. A communication intended to urge और persuade the recipients to take some action. Synonyms आप देख सकते हैं अर्ज, एनकरेज, एडवाइज्ड और कॉशन्ड। एंटोनिम्स है डिस्करेज, ब्लॉक, क्रश और कर्ब। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, his father exhorted him to take the civil services exam. तो उसके बाद किसी लड़के की बात हो रही है कि उसके फादर ने उसे सिविल सर्विसेज एग्जाम देने का उपदेश दिया, इस तरह से उसे प्रेरित किया कि उसे इसकी तैयारी करनी चाहिए।
अगला हमारा शब्द है कर्टेल, यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। कर्टेल का मतलब होता है छोटा करना, किसी चीज़ को कम करना, शॉर्टन करना, उसे बोला जाता है curtail. If you curtail something you reduce और लिमिट इट. सिनोनिम्स देख लीजिए, shorten, reduce, diminish, decrease. Antonyms extend, increase, expand और एम्पलीफाई। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, I had to curtail my answer as I was running out of time, कि मुझे अपना उत्तर जो है उसमें, मुझे अपना उत्तर जो है उसमें कमी करनी पड़ी। किसी तरह का मैं कोई प्रश्न का उत्तर लिख रहा था तो मुझे अपना आंसर कम करना पड़ा, या किसी बात का मैं जवाब दे रहा था तो मुझे अपनी बात छोटी करनी पड़ी क्योंकि मेरे पास समय कम था। अगला हमारा शब्द है एब्ड, यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एब्ड का मतलब होता है किसी भी चीज़ में किसी तरह की कोई कमी आना, घटना किसी चीज़ का क्षीण होना, उसे बोला जाएगा ebbed. Used about a feeling etcetera to become weaker, या कोई फीलिंग लेस, किसी भी चीज़ की हम बात कर सकते हैं, मतलब उसमें कमी आना किसी तरह की। सिनोनिम्स देख लीजिए, declined, waned, receded, abated, faded और डिटेरियोरेटेड। एंटोनिम्स एडवांस्ड, अबाउंड और डेवलप। एग्जाम्पल देख लीजिए, the crowd's enthusiasm began to ebb, कि भीड़ का जो एंथुजियाज्म था, उनकी जो रुचि थी एकदम से पूरा उनका एंथुजियाज्म था उसमें कमी आ रही थी, उसमें वो कम हो रहा था उनका जो एंथुजियाज्म था। अगला हमारा शब्द है डेवास्टेटिंग, यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। डेवास्टेटिंग का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति जो बिल्कुल से ही बहुत ज़्यादा हानि पहुंचाने वाली हो, हानिकारक होना, विध्वंसकारी होना, विनाशकारी होना, उसे बोला जाएगा devastating. If you describe something as devastating you are emphasising that it is very harmful और डैमेजिंग। सिनोनिम्स देख लीजिए, डिस्ट्रक्टिव, रुइनस, डिजास्ट्रस और कैलेमिटस। एंटोनिम्स है कंस्ट्रक्टिव, हैप्पी, रिस्पेक्टफुल और एमेलियोरेटिव। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, after do have a devastating effect on marriages, अब माफ़ कीजिएगा, अफेयर्स है, affairs do have a devastating effect on marriages. तो हमें पता ही होगा आपको भी कि ये कॉमन सी बात है कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स होते हैं वो मैरिजेस पे बहुत ज़्यादा हानिकारक बुरा प्रभाव वो डालते हैं। अगला हमारा शब्द है कॉन्स्टर्नेशन, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। कॉन्स्टर्नेशन का मतलब होता है किसी तरह के, किसी बात को लेकर किसी तरह की कोई व्याकुलता, घबराहट होना, कोई चिंता होना, उसे बोला जाता है consternation. Consternation is a feeling of anxiety और फियर। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं डिसमे, अलार्म, फियर और पैनिक। एंटोनिम्स है कामनेस, पीसफुलनेस, काम और एश्योरेंस। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, we started, we stared at each other in consternation, कि हमने एक दूसरे की तरफ बड़ी ही व्याकुलता भरी दृष्टि से देखा, घबराहट या चिंता की दृष्टि से हम एक दूसरे को ताकने लगे, घूरने लगे। अगला हमारा शब्द है हार्बिंजर, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। हार्बिंजर का भी मतलब होता है कोई बुरी घटना घटने वाली है, कोई अपशगुन होने वाला है तो उसके पहले ही संकेत मिल जाना, उसे बोला जाता है harbinger. Something that is a harbinger of something else, specially something bad, is a sign that it is going to happen. Synonyms देख लीजिए, presage, portent, sign, omen, foretell और अनाउंस। एंटोनिम्स है डिसिडेंट, कम इन लास्ट और रूल फॉलोवर। एग्जाम्पल देख सकते हैं आप, the November air stung my cheeks, a harbinger of winter, कि जो नवंबर की जो ठंडी ठंडी हवा थी उसने मेरे मतलब स्टंग किया। स्टंग का मतलब तो वैसे डंक मारना होता है कि मेरे गालों पे वो छुई, जो कि ये बुलावा था, संकेत थे कि सर्दियाँ अब आ चुकी है।
अगला हमारा शब्द है हैवेक। हैवेक यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। हैवेक का मतलब होता है बहुत बुरी तरह से तबाही होना, विनाश होना, बर्बादी होना कहीं पे, that is called havoc. Havoc is great disorder and confusion. Synonyms आप देख सकते हैं chaos, destruction, mayhem, devastation. Antonyms है रिसरेक्शन, काम, रिहेबिलिटेशन और ट्रैंक्विलिटी। एग्जाम्पल देख लीजिए, the rail strikes will cause havoc all over the country. कि किसी तरह से जो रेल स्ट्राइक हुई, रेल की जो हड़ताल है, रेल कर, रेल कर्मचारियों की जो हड़ताल थी, उसने पूरी तरह से मतलब अस्त व्यवस्था कर दी पूरे देश में, एकदम बर्बादी की स्थिति या तबाही की स्थिति उत्पन्न हो गई रेल कर्मियों की हड़ताल से। अगला हमारा शब्द है वनरेबल। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। वनरेबल का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो बिल्कुल संवेदनशील हो, नाजुक हो, बहुत ज़्यादा दुर्बल या कमज़ोर होना, जिसे ईजिली हर्ट किया जा सके फिजिकली या emotionally, mentally. That is called vulnerable. Something who is vulnerable is weak and without protection, with the result that they are easily hurt physically or emotionally. Synonyms आप देख सकते हैं exposed, susceptible, unprotected और defenseless. Antonyms है safe, secure, invulnerable और guarded. Example देख लीजिए, old people are particularly vulnerable members of our society. कि हमारे समाज के जो बूढ़े लोग होते हैं वो ऑब्वियस सी बात है बहुत संवेदनशील या कमज़ोर वो लोग हमारे सोसाइटी के होते हैं। अगला हमारा शब्द है सीवियर। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। सीवियर का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति जो बहुत कष्ट पहुंचाने वाली हो या ऐसी कोई बात जो है बहुत ज़्यादा गंभीर हो, बहुत ज़्यादा कठोर हो, उसे बोला जाएगा severe. You use severe to indicate that something bad और undesirable is great और इंटेंस। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं हार्श, सीरियस, हार्ड और टफ। एंटोनिम्स है काम, माइल्ड, काइंड और पीसफुल। एग्जाम्पल देख लीजिए, such terrible crimes deserve the severest punishment. किसी तरह के क्राइम, जुर्म की बात हो रही है कि इस तरह के जो टेरिबल ये क्राइम्स है उनके लिए कड़ी से कड़ी सजा का प्रावधान होना चाहिए। अगला हमारा शब्द है मिंगलिंग। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है, न्यू वर्ड है, ध्यान से इसको नोट कर लीजिएगा। मिंगलिंग का मतलब होता है लोगों का आपस में मिलना, एक एकत्र होना, लोगों का आपस में मेल जोल बढ़ना, उसे बोला जाएगा mingling. To mix with other things और पीपल। सिनोनिम्स देख लीजिए, blending, merging, mixing, combination, merger और ज्वाइनिंग। एंटोनिम्स इसके सेपरेटिंग, पार्टिंग, आइसोलेटेड और रिमोट। एग्जाम्पल देख लीजिए, his excitement was mingled with fear, कि उसकी जो एक्साइटमेंट थी उसमें मतलब उसका डर भी मिक्स था, लोग मतलब उसका डर भी उसमें मिला हुआ था उसके एक्साइटमेंट में। अगला हमारा शब्द है वीनिंग। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। वीनिंग का मतलब होता है किसी चीज़ को छोड़ के चले जाना या किसी चीज़ को छोड़ना या छुड़ाना अपने से किसी चीज़ को। या दूसरे हम कंटेक्स्ट में बोल सकते हैं, माता जब छोटा बच्चा होता है, छोटा बेबी जब होता है, जो उससे दूध छुड़वाती है दो ढाई या तीन साल के बाद, तो उस क्रिया को भी, उस काम को भी बोला जाएगा weaning. If you wean someone off a habit or something they like, you gradually Make them stop doing it or liking it, especially when you think it is bad for them. Synonyms देख लीजिए, detaching, secession, disengage, alienating. Antonyms है bar, block, continue और डैमेज। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, you are given capsules और pills with small quantities of nicotine to wean you from the habit. किसी को किसी तरह की कोई लत है तो उसके बारे में बात कही है कि तुम्हें छोटी छोटी जो निकोटीन्स की जो ये पिल्स है, दवाइयाँ है, ये तुम्हें दी जा रही है जो कि इस आदत को छुड़ाने में तुम्हारी हेल्प करेंगी। ये कैप्सूल्स तुम्हें जो बुरी आदत थी उसको छुड़ाने में तुम्हारी हेल्प करेगी। अगला हमारा शब्द है ट्रॉलर, और यहाँ से सेकंड एडिटोरियल शुरू हो रहा है। हेडिंग आप देख सकते हैं। ट्रॉलर का मतलब होता है मछली पकड़ने के लिए यूज़ की जाने वाली जो नाव होती है उसे बोला जाता है trawler. A trawler is a fishing boat that is used for trawling. Synonyms देख लीजिए आप, ड्रैगर, फिशरमैन, वाटरक्राफ्ट, बोट और फिशिंग बोट। एग्जाम्पल देख लीजिए, a big rescue operation has been launched for a trawler missing in the North Atlantic. कि नॉर्थ अटलांटिक में इसी तरह की कोई फिशिंग बोट जो है वो गुम हो चुकी है, मतलब मिसिंग हो चुकी है, तो उसका रेस्क्यू के लिए ऑपरेशन चलाया जा रहा है उसको बचाने के लिए। अगला हमारा शब्द है इम्पाउंड। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है, ये भी न्यू वर्ड है। इम्पाउंड का मतलब होता है किसी चीज़ को जब्त करना। हमने किसी तरह के कोई आ, मतलब कोई गलत काम किया है या इस तरह से कोई चीज़ें की हैं तो जब्त कर लेना, चीज़ें छीन लेना या जब्त कर लेना, उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज़ हुआ है सज़ा के तौर पे। Uh, if something is impounded by police officers, custom, custom officers or other officials, they officially take possession of it because a law or rule has been broken. Synonyms आप देख सकते हैं seize, confine, pound, imprison, attach और confine. Antonyms है alienate, discharge, out और own. Example देख लीजिए, all the money was impounded by the police after the raid. किसी तरह की कहीं पे कोई रेड हुई तो वहाँ पे जितना भी धन था, जितना भी पैसा था, वो पुलिस के द्वारा जब्त कर लिया गया। अगला हमारा शब्द है पोचिंग। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। पोचिंग का मतलब होता है अवैध रूप से शिकार करना। एडिटोरियल में बात कही गई है, हमारे जो फिशरमैन है वो श्रीलंका के द्वारा पकड़े गए हैं, तो मतलब उनकी टेरिटरी में जाकर इस तरह से इस कंटेक्ट, कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज़ हुआ है कि दूसरे की टेरिटरी में जाकर फिशिंग करना, उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज़ हुआ है poaching. If someone uh, poaches fish, animals or birds, they legally catch them on someone else's property. That is called poaching. Synonyms आप देख सकते हैं रोस्टिंग, स्टील, थेफ्ट और स्मगलिंग. एंटोनिम्स है फ्रिजिड, फ्रीजिंग और बेटर. एग्जाम्पल देख लीजिए, actor Salman Khan has been found guilty in the black buck poaching case. की एक्टर सलमान खान को ब्लैक बक पोचिंग केस में जो है इस तरह का उन्होंने अवैध शिकार किया था, उनमें उन्हें गिल्टी मतलब अपराधी करार दिया गया। अगला हमारा शब्द है टेंजिबल। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। टेंजिबल का मतलब होता है ख्याली पुलाव ना बनाना, मतलब वास्तविकता के तौर पे बातें करना, एकदम स्पष्ट तौर पे जो दिखाई दे उसे बोला जाएगा tangible. That can be clearly seen to exist. Synonyms आप देख सकते हैं रियल, पैल्पेबल, मटेरियल और फिजिकल। एंटोनिम्स है अब्स्ट्रैक्ट, इंटेंजिबल, अनरियल और इम्पैल्पेबल। एग्जाम्पल देख लीजिए, there are tangible benefits in the new system. तो न्यू सिस्टम की बात की जा रही है कि इस न्यू सिस्टम में बहुत सारे वास्तविक जो है वो लाभ मिलेंगे वास्तविकता के तौर पर, जिस पे बहुत सारे फायदे हैं, लाभ है, बेनिफिट्स हैं। अगला हमारा शब्द एजिटेशन, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एजिटेशन का मतलब होता है अपनी मांगे मनवाने के लिए धरना का धरना देना, धरना प्रदर्शन करना, आंदोलन करना किसी तरह का। That is called agitation. If someone is in a state of agitation, they are very worried or upset and show his this in their behavior, movements or voice. Synonyms आप देख सकते हैं turmoil, commotion, disquiet और excitement. Antonyms है peace, calm, comfort और composure. Example देख लीजिए, small shopkeepers carried on a long agitation against the big departmental store. जो बिग बड़े बड़े डिपार्टमेंट जो स्टोर्स होते हैं उनके प्रति जो छोटे छोटे दुकानदार होते हैं उन्होंने आंदोलन किया, धरना प्रदर्शन किया, मोर्चा खोल दिया। अगला हमारा शब्द है स्ट्रिंजेंट, यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। स्ट्रिंजेंट का मतलब होता है ऐसे कोई कानून या नियम या ऐसे कोई व्यूज़ या ऐसी कोई लॉज रूल्स जो बहुत कठोरता के साथ अपनाए जाएं, बहुत ज़्यादा कठोर हो, सख्त हो, उन्हें बोला जाता है stringent. Stringent laws, rules और conditions are very severe और आर स्ट्रिक्टली कंट्रोल्ड। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं रिगरस, स्ट्रिक्ट, हार्श और सीवियर। एंटोनिम्स है टॉलरेंट, फ्लेक्सिबल, लीनिएंट और लैक्स। एग्जाम्पल देख लीजिए, his he announced that there would be more stringent controls on the possession of weapons. तो किसी अधिकारी ने ये अनाउंसमेंट की, ये हथियारों के रखने रखने से संबंधित जितने भी कानूनी या नियम हैं उनको सख्ती से पे सख्ती से उनको लागू किया जाएगा, कठोरता से उसको लागू किया जाएगा। तो ये वर्ड आज के the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द था और इस इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। हमारी जो क्लास होती है, ये वोकेबलरी की जो क्लास हमारी होती है ये होती है सिक्स थर्टी ए एम पे डेली, बट काफ़ी समय से मैं इरेगुलर हूँ, एक डेढ़ महीना मुझे इरेगुलर हो, हो गया है, थोड़ी सी प्रॉब्लम थी तो मैं इरेगुलरिटी अभी अभी भी चल रही है। तो मैं कोशिश ये करता हूँ कि अभी भी आठ बजे से पहले आपको वोकैब मिल जाए और मैं कोशिश मेरी यही रहेगी कि दो तीन दिनों के बाद या नया साल से जो वोकैब है आपको बिल्कुल एग्जैक्ट अपने टाइम पे पहले की तरह, आप पहले वीडियोस देख सकते हैं, तो पहले बिल्कुल सिक्स थर्टी पे अपलोड हो जाया करती थी वीडियोस, तो मैं फिर से मेरी यही कोशिश, यही प्रयास मेरा रहेगा कि आपको सिक्स थर्टी पे सुबह एकदम बिल्कुल वोकैब मिल जाएगी। तो इस वीडियो में इतना ही। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.